एयरप्लेन के इंजन ने खींच लिया किसी इंसान को अपने अंदर तो उसके साथ क्या होगा चलो जानते हैं। ऐसा बहुत बार हो चुका है कि किसी इंसान को एयरप्लेन के इंजन ने अपने अंदर खींच लिया हो। एयरप्लेन के इंजन एक लाख किलो के प्लेन को उड़ाते हैं। इसी वजह से इनमें इतनी पावर होती है कि ये पचास फुट दूर से भी अपने पास में बड़ी से बड़ी चीज़ को खींच सकते हैं। भले वो मेटल का डब्बा, गाड़ी या फिर इंसान ही क्यों ना हो। प्लेन के इंजन के आगे पंखा लगा होता है जो कि हवा को अपने अंदर खींचता है। हवा अंदर खींचने के बाद में इंजन इसमें आग लगा देता है, जिससे बहुत पावर जनरेट होती है और प्लेन उड़ता रहता है। लेकिन हवा को अपने अंदर खींचने के लिए प्लेन के आगे लगे पंखे को हर सेकंड सत्तर बार घूमना पड़ता है। एक प्लेन के इंजन ने 2015 में एक इंसान को अपने अंदर खींच लिया था। तब एक प्लेन में दिक्कत आ गई थी जिसको सही करने के लिए वर्कर्स को बुलाया गया था। तब उनमें से एक वर्कर ने प्लेन के पायलट को गलत सिग्नल दे दिया। पायलट को लगा कि ये इंजन को चालू करने का सिग्नल है और उसने इंजन को चालू कर दिया। बाकी वर्कर्स तो वहाँ से भाग गए, लेकिन उनमें से एक वर्कर जल्दी भाग नहीं पाया और फिर उसको इंजन ने खींचकर उसके कई सौ टुकड़े कर दिए।